उत्तर प्रदेश में खंड शिक्षा अधिकारी यानी BEO की नई भर्ती के लिए बेसिक शिक्षा निदेशालय की तरफ से रिक्त पदों का ब्यौरा जुटाया जा रहा है। अभी हाल ही में दिसंबर यानी 21 दिसंबर 2021 को एक नोटिस जारी की गई थी। उस नोटिस के अंतर्गत समस्त बीएसए से खंड शिक्षा अधिकारी के रिक्त पदों का ब्यौरा भेजने की बात कही गई थी। इससे पहले भी दो बार नोटिस और जारी की गई थी। तो इस समय जो है सरकार द्वारा रिक्त पदों का ब्यौरा जुटाया जा रहा है और जैसे ही रिक्त पदों का ब्यौरा आ जाएगा, ये सारा रिक्त पदों का ब्यौरा जो है लोक सेवा आयोग को भेज दिया जाएगा और वहां से आपको खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती 2022 का नया विज्ञापन देखने को मिलेगा। बहुत सारे छात्र पूछ रहे थे कि सर खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती के बारे में एक वीडियो बनाइए, इसमें ए टू जेड सारी चीज़ें बताइए कि क्या इसमें Eligibility Criteria होता है, एज लिमिट क्या होगा, Selection Process क्या होगा, ठीक है। तो ए टू जेड सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको जानने को मिलेंगी। तो वीडियो को आप लोग लाइक और शेयर कर दीजिए। मेरे पास दोस्तों तो ये नोटिफिकेशन है खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती 2019 का। इसी ऑफिशियल नोटिफिकेशन से मैं आपको सारी चीज़ें यहाँ पर बताऊंगा क्या इसमें Eligibility Criteria मांगा जाता है। तो वीडियो को आप लोग लाइक और शेयर कर दीजिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले ये जान लीजिए कि जो आपकी ये वैकेंसी होती है खंड शिक्षा अधिकारी की, ठीक है, इसका जो ग्रेड पे होता है अड़तालीस सौ होता है, यानी जो ग्रेड पे पीजीटी टीचर का होता है सेम ग्रेड पे आपका यहाँ पर अड़तालीस सौ ग्रेड पे की जॉब होती है। और अगर यहाँ पर आपकी जॉब लगती है तो मिनिमम मिनिमम ये है कि पैंसठ हज़ार के ऊपर ही आपकी सैलरी की स्टार्टिंग होगी, ठीक है। पीजीटी वाली सेम सैलरी आपको मिलेगी। अब यहाँ पर हम बात करते हैं Eligibility Criteria को लेकर के। तो Eligibility Criteria के बारे में यहाँ पर देखिए स्पष्ट रूप से इन्होंने लिखा है कि भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से शिक्षा शास्त्र में स्नातक उपाधि, ठीक है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं शिक्षा शास्त्र स्नातक उपाधि या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अन्य अर्हता। यदि स्नातक उपाधि शिक्षा शास्त्र में ना हो तो राजकीय प्रशिक्षण विद्यालय या राजकीय अराजकीय बेसिक प्रशिक्षण विद्यालय से रजिस्ट्रार विभागीय परीक्षाएं उत्तर प्रदेश द्वारा प्रदत्त एलटी डिप्लोमा। यानी सिंपल सी बात यहाँ पर ये की गई कि आपका जो है यहाँ पर किसी विश्वविद्यालय से शिक्षा स्नातक में स्नातक उपाधि, यानी आपके पास बीएड होना चाहिए, ठीक है। सिंपल सी बात ये बीएड या फिर एलटी डिप्लोमा। एलटी डिप्लोमा पहले चलता था, फिलहाल अभी बंद कर दिया गया है। तो अगर आपके पास बीएड की डिग्री है, ठीक है, आपने बीए किया हो, बीएससी किया हो, बीकॉम किया, उससे मतलब नहीं है, आपका बीएड है या एलटी डिप्लोमा है तो यहाँ पर आप आवेदन कर सकते हैं। ग्रेजुएशन यहाँ पर मांगा जाता है, पीजी यहाँ पर मांगा नहीं जाता है, ठीक है, ये बात आप समझ लीजिए, पहली बात हो गई। अब दूसरी बात यहाँ पर ये बोली गई है कि देवनागरी लिपि में लिखित हिंदी का कार्यकारी ज्ञान परंतु अन्य बातों के समान होते हुए भी उन अभ्यर्थियों का अधिमान दिया जाएगा जिनके पास राजकीय बेसिक प्रशिक्षण विद्यालय से बेसिक शिक्षा में एलटी डिप्लोमा हो या जिनके पास भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी बोर्ड या विश्वविद्यालय या अन्य राज्य सरकार के शिक्षा विभाग में बेसिक शिक्षा में प्रशिक्षण का किसी पाठ्यक्रम का प्रमाण पत्र या डिप्लोमा हो। तो यहाँ पर कुल मिलाकर हिंदी का ज्ञान होना चाहिए, बाकी सारी चीज़ें आप छोड़ दीजिए। अगर आपको हिंदी आती है तो आपका यहाँ पर काम है और कुछ भी कर दिक्कत नहीं है। यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी में मेन है वो आपका यही है कि आपका बीएड या एलटी का डिप्लोमा हो, साथ में हिंदी का आपको ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। अब अधिमानी अर्हता में बोला गया कि अगर आपके पास दो वर्ष का प्रादेशिक सेना में आपने सेवा की है तो आपको यहाँ पर वरीयता दी जाएगी। एनसीसी का बी प्रमाण पत्र तब भी आपको वरीयता दी जाएगी, लेकिन अधिमानी में है ये कंपलसरी नहीं है। आयु के बारे में बात कर लेते हैं तो आयु के बारे में यहाँ पर बोला गया कि कम से कम जो आयु है इक्कीस वर्ष होनी चाहिए, अधिकतम जो आयु सीमा है वो चालीस वर्ष आपकी होनी चाहिए। जो रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थी होते हैं उनको ऊपरी सीमा में नियमानुसार छूट का भी प्रावधान यहाँ पर होता है, ठीक है। अगर बात करेंगे कि पदों की संख्या कितनी हो सकती है तो जब 2019 में पहली बार विज्ञापन जारी किया गया था लोक सेवा आयोग के द्वारा तो यहाँ पर 309 पद थे। तो पदों की संख्या लगभग इतनी ही रहेगी या इससे भी कम हो सकते हैं, ज़्यादा होने की कोई भी गुंजाइश नहीं समझ में आ रही, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे नीचे कुछ अन्य चीज़ें, तो एलिजिबिलिटी आयु सीमा आपने समझ लिया। अब यहाँ पर देखते हैं कि आपका सिलेक्शन यहाँ पर कैसे होता है। दोस्तों यहाँ पर सिलेक्शन के लिए आपका रिटन एग्जाम होता है, कोई भी इंटरव्यू वगैरह नहीं करवाया जाता है। लेकिन जो, जो दोस्तों जो आपका रिटन एग्जाम होगा वो दो फेज में होगा, पहले प्रारंभिक परीक्षा होगी, उसके बाद मुख्य परीक्षा होगी। तो अब यहाँ पर प्रारंभिक परीक्षा के पैटर्न को समझ लीजिए, किस तरीके से पेपर आएगा, पाठ्यक्रम में क्या क्या आएगा आपका। तो प्रारंभिक परीक्षा के बारे में यहाँ पर देखिए लिखा गया है कि प्रारंभिक परीक्षा जो होगी वो आपकी दो घंटे की होगी, ठीक है। एक सौ बीस प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे और टोटल जो पूर्णांक होगा वो तीन सौ नंबर का होगा। मतलब सीधी सी बात ये है कि एक क्वेश्चन लगभग आपका 2.5 मार्क्स का होगा, ठीक है। अब प्रारंभिक परीक्षा का जो पाठ्यक्रम है वो नीचे यहाँ पर देखिए दिया गया है। इसमें सामान्य विज्ञान आएगा, भारत का इतिहास आएगा, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन आएगा, भारतीय राजतंत्र अर्थव्यवस्था एवं संस्कृति आएगा, भारतीय कृषि एवं वाणिज्य व्यापार आएगा, जनसंख्या पारिस्थितिकी एवं नगरीकरण आएगा भारतीय परिप्रेक्ष्य में, विश्व भूगोल तथा भारत का भूगोल और प्राकृतिक संसाधन आएगा, अधुनातन राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्वपूर्ण घटनाक्रम आएगा, सामान्य बौद्धिक एवं तार्किक क्षमता आएगा, उत्तर प्रदेश की शिक्षा, संस्कृति, कृषि, उद्योग, व्यापार, रहन सहन और सामाजिक प्रथाओं के संबंध में विशेष जानकारी, साथ में प्रारंभिक गणित भी आएगा हाई स्कूल स्तर तक, जिसमें अंकगणित, बीजगणित, रेखागणित तीनों आपका आएगा। तो इतना आपका प्रारंभिक परीक्षा का पाठ्यक्रम है, सारी चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेंगी। देखने में भले लग रहा हो कि ये बहुत आसान है, बहुत कम पाठ्यक्रम है, लेकिन जब इसको आप पढ़ेंगे तो बहुत ज़्यादा सिलेबस ही हो जाता है। अब जो अभ्यर्थी रिटन एग्जाम को क्वालिफाई कर लेंगे वो पहुँचेंगे यहाँ पर मुख्य परीक्षा के लिए। तो मुख्य परीक्षा को आप लोग जान लीजिए, अब मुख्य परीक्षा में जो आपके पेपर होंगे वो दो पेपर होंगे, ठीक है।
तो मुख्य परीक्षा में देखिए यहाँ पर लिखा है कि जो पहला पेपर होगा वो सामान्य अध्ययन का होगा, जिसमें आपका पूर्णांक 200 रहेगा, समय तीन घंटे का मिलेगा। और इसका जो दूसरा पेपर होगा मुख्य परीक्षा का वो सामान्य हिंदी एवं निबंध का होगा। ये आपका ऊपर वाला जो रहेगा एमसीक्यू बेस रहेगा और ये नीचे वाला जो रहेगा परंपरागत रहेगा या डिस्क्रिप्टिव पेपर आपका रहेगा। अब दोस्तों जो आपका पेपर टू होगा, पेपर टू देखिए इसमें सामान्य हिंदी होगा आपका और निबंध होगा, ठीक है। तो सामान्य हिंदी आपका सौ नंबर का होगा और जो हिंदी निबंध है ये भी सौ नंबर का होगा। कुल मिलाकर के पेपर टू दो सौ नंबर का और जो पेपर वन है ये भी आपका दो सौ नंबर का, ठीक है। अब प्रथम खंड के अंतर्गत क्या क्या आएगा, तो देखिए यहाँ पर जो है आपका अपठित गद्यांश का संक्षेपण आएगा, उससे संबंधित प्रश्न आएंगे, शासकीय एवं अशासकीय आपको लेटर लिखना आना चाहिए, वाक्यों का हिंदी से अंग्रेजी और अंग्रेजी से हिंदी अनुवाद भी आना चाहिए, साथ में अनेकार्थी शब्द, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, तत्सम तद्भव और जो भी ग्रामर होती है हिंदी की वो सारी चीज़ें इसमें आएंगी। द्वितीय खंड में आपका हिंदी निबंध आएगा, इसमें आपका क्या होगा, दो आपको निबंध लिखने पड़ेंगे, ठीक है। तो आ नंबर और बा नंबर दो अलग अलग क्वेश्चन टाइप होंगे और इसमें आपको दो निबंध लिखने होंगे। आ से आ के अंतर्गत तीन टॉपिक मिलेंगे और बा के अंतर्गत भी तीन टॉपिक मिलेंगे। तो इनमें से दोनों टॉपिक से मतलब आ और बा से एक एक निबंध आपको लिखना होगा। और यहाँ पर शब्दों की सीमा जो दी गई है सात सौ शब्द कुल मिलाकर के आपको निबंध के रूप में लिखने होंगे। अब ए, कितने कितने क्वेश्चंस आएंगे तो इसके बारे में यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है स्पष्ट करके कि देखो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए लिखा है कि मुख्य परीक्षा जो होगी आपकी 400 नंबर की होगी। सामान्य अध्ययन यानी पेपर वन में आपके जो होंगे वो प्रश्नों की कुल संख्या 40 होगी, ठीक है। सभी प्रश्न अनिवार्य होंगे, सभी खंडों में प्रश्न खंडों में विभाजित रहेंगे। खंड आ के अंतर्गत 10 प्रश्न आएंगे जो कि सामान्य उत्तरीय होंगे, अधिकतम एक सौ पच्चीस शब्दों में आपको लिखना होगा, ठीक है। एवं प्रत्येक प्रश्न 10 नंबर का होगा। इसके बाद खंड बा जो होगा इसके अंतर्गत 10 प्रश्न लघुत्तरीय पूछे जाएंगे जिसको आपको अधिकतम 50 शब्द में लिखना होगा। एक प्रश्न छः नंबर का होगा। इसके बाद खंड सा होगा, इसके अंतर्गत 20 प्रश्न आएंगे, लेकिन ये अति लघुत्तरीय प्रश्न आपके होंगे, ठीक है। तो ये जो मैंने चीज़ें आपको बताई ये आपके पेपर वन के लिए थी, जो मुख्य परीक्षा में आपका पेपर होगा इसके लिए। अब दो चीज़ें और जान लीजिए आप लोग कि प्रारंभिक परीक्षा से मुख्य परीक्षा में वही अभ्यर्थी क्वालिफाई करेगा जो वैकेंसियों के सापेक्ष तेरह गुना रिक्तियों में अपनी जगह बना पाएगा। मतलब प्रारंभिक परीक्षा से मुख्य परीक्षा में तेरह गुना अभ्यर्थियों को क्वालिफाई करवाया जाएगा, पहली बात है। दूसरी बात यह कि प्रारंभिक परीक्षा में जो आपका है नेगेटिव मार्किंग का प्रावधान रहेगा और एक बटे तीन की नेगेटिव मार्किंग आपकी प्रारंभिक परीक्षा में होगी, ठीक है। और जो फाइनल मेरिट आपकी बनेगी, फाइनल मेरिट केवल आपकी मुख्य परीक्षा के आधार पर बनेगी, प्रारंभिक परीक्षा केवल क्वालिफाइंग है। आपको तेरह गुना में अपना स्थान बनाना है, यानी अधिक अधिक से अधिक स्कोर करना होगा तभी आप स्थान बना पाएंगे। बाकी प्रारंभिक परीक्षा क्वालिफाइंग रहेगी, एक बार क्वालिफाई कर गए तो आप मुख्य परीक्षा में पहुंच जाएंगे, ठीक है। और जो आपकी फाइनल मेरिट बनेगी चार सौ नंबर के हिसाब से बनेगी।
जो कि मुख्य परीक्षा का आपका पूर्णांक है। अब यहाँ पर कुछ प्रश्न लोगों द्वारा पूछे जाते हैं तो मैं उनका उत्तर बता देता हूँ। सबसे पहला प्रश्न क्या है, यहाँ पर बीटीसी वाले या डीएलएड अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं? जी नहीं, बिल्कुल आवेदन नहीं कर सकते हैं। बीटीसी डीएलएड वाले यहाँ पर आवेदन नहीं कर पाएंगे। क्या यहाँ पर बीएलएड वाले आवेदन कर पाएंगे? तो बीएलएड के बारे में पिछली बार तो कोई प्रावधान नहीं था, इस बार हो सकता है इनको मौका दिया जाए। तो अभी फ़िलहाल ये चीज़ें स्पष्ट नहीं है। जो भी लोग चार वर्षीय बी एल एड कोर्स कर रहे हैं, किए हुए, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो नोटिफिकेशन के माध्यम से सारी चीज़ें स्पष्ट होंगी। अब क्या यहाँ पर अदर स्टेट के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। किसी भी राज्य के अभ्यर्थियों यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। या किसका Selection Process है। आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। और वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इसी तरह की अपडेट पाने के लिए आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।